दुनिया में आज देखिए, तालीम को तरसती अफ़ग़ान लड़कियाँ। सत्ता में आने के बाद से तालिबान का महिलाओं को लेकर रहा है कड़ा रुख। लड़कियों की शिक्षा और नौकरी पर लगे प्रतिबंधों का उनकी जिंदगियों पर क्या पड़ रहा है असर, करेंगे बात कवर स्टोरी में। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूँ Vidit Mehra. Afghanistan में अपने हक के लिए किस तरह आवाज बुलंद कर रही हैं महिलाएँ, करेंगे बात कार्यक्रम में, लेकिन पहले हेडलाइंस। पाँच बार विधायक और एक बार सांसद रहे गैंगस्टर अतीक अहमद को साल 2006 में उमेश पाल के अपहरण केस में मिली उम्र कैद की सजा। उमेश पाल बसपा विधायक राजू पाल की हत्या के थे प्रमुख गवाह, जिनकी इसी साल 24 फरवरी के दिन हुई थी हत्या। मंगलवार को बीबीसी पंजाबी के ट्विटर अकाउंट को कई घंटों तक ब्लॉक रखने के बाद किया गया बहाल। ट्विटर ने ईमेल के जरिए बीबीसी को बताया था कि ये एक्शन भारत सरकार की मांग पर किया गया, लेकिन भारत सरकार ने बीबीसी को दिए जवाब में ऐसे किसी निर्देश से किया इनकार। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। और बात आज की कवर स्टोरी की। Afghanistan का जिक्र होते ही जिक्र होता है तालिबान का, और तालिबान का जिक्र होते ही बात होती है महिलाओं और लड़कियों पर पाबंदियों की। वो पाबंदियां जिन्होंने बंद कर दिए हैं लड़कियों के लिए तालीम के रास्ते, और उन लोगों की भी बढ़ रही हैं मुश्किलें जो लड़कियों के हक में उठा रहे हैं आवाज़। कवर स्टोरी में आज इसी की बात। और Afghanistan में लड़कियों की तालीम के लिए आवाज़ उठाने वाले मतीउल्लाह वैसा को काबुल से गिरफ्तार कर लिया गया है, ऐसा उनके परिवार ने बताया। हालाँकि अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि उन्हें हिरासत में किस वजह से लिया गया है। मतीउल्लाह Afghanistan में ख़ास तौर पर ग्रामीण इलाकों में लड़कियों के तालीम के हक की पैरवी करते रहे हैं। उन्होंने पेन पाथ नामक एक कैंपेन ग्रुप भी बनाया है। बीबीसी संवाददाता योगिता लिमये का कहना है कि लड़कियों की तालीम पर तालिबान का शिकंजा कसने के बाद मतीउल्लाह ने अपना कैंपेन तेज कर दिया था।
Has been campaigning in rural Areas, urban areas, uh, remote provinces, uh, trying to speak to elders, families in the areas, uh, and putting out their messages on social media and in interviews that he does, saying that, you know, everywhere the demand is that girls should be allowed to be educated.
वो ग्रामीण इलाकों में, शहरी इलाकों में, दूर दराज के सूबों में कैंपेन करते रहे हैं। उन्होंने वहाँ परिवारों में बात करने की कोशिश की और उनके संदेश, उनके इंटरव्यू सोशल मीडिया पर डालते रहे और ये बताया कि हर कोई चाहता है कि लड़कियों को तालीम दी जाए। उन्होंने एक दिन पहले ही ट्विटर पर पोस्ट किया था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि औरत, मर्द, बुजुर्ग, जवान, Afghanistan में हर कोई अपनी बेटियों को तालीम देने के इस्लाम में मिले अधिकार की बात कर रहा है।
I'm just going to read out. Uh, the Taliban aren't saying why he's been arrested as of now. As far as his organization, what they've been doing, uh, especially in the past one and a half Taliban seized power in Afghanistan, is to try uh, and provide literacy classes for girls in their homes, to try and set up uh, mobile libraries for girls so they can have some books to read.
तालिबान ने ये नहीं बताया कि उन्हें हिरासत में क्यों लिया गया है। उनका संगठन पिछले लगभग डेढ़ साल में लड़कियों को उनके घर में ही तालीम मुहैया कराने की कोशिश कर रहा है। इसके लिए उन्होंने मोबाइल लाइब्रेरी भी बनाई है, जहाँ से लड़कियों को पढ़ने के लिए किताबें मिल सकती हैं।
They try to distribute books. And, you know, of course, when they go to these areas, they're also distributing books for boys as well, because, access to education is difficult for all children in Afghanistan.
वो उन इलाकों में लड़कों में भी किताबें बांटते हैं। वो लगातार कैंपेन चला रहे हैं।
Uh, and and what one of the main things he's been doing is really campaigning, trying to get the message out that rural people, urban people, everyone in Afghanistan wants their daughters to be educated.
वो यही संदेश देने की कोशिश करते रहे हैं कि Afghanistan में सभी चाहते हैं कि उनकी बेटियाँ तालीम हासिल करें।
तालिबान की हुकूमत ने लड़कियों के लिए सेकेंडरी स्कूल और यूनिवर्सिटी के रास्ते बंद कर दिए हैं। दिसंबर 2021 में तालिबान ने फरमान सुनाया कि बहत्तर किलोमीटर से अधिक दूर जाने के लिए औरतों को अपने साथ किसी पुरुष रिश्तेदार को साथ ले जाना होगा। फिर मार्च 2022 में तालिबान सरकार ने ऐलान किया कि लड़कियों के लिए सेकेंडरी स्कूल दोबारा खोले जाएंगे, लेकिन कुछ ही घंटों के लिए। फिर कुछ महीनों बाद तालिबान ने आदेश जारी किया कि महिलाओं को ऐसे कपड़े पहनने होंगे जिससे वो सिर से लेकर पैर तक पूरी तरह से ढक जाएं। उसके बाद पिछले साल नवंबर में महिलाओं और लड़कियों पर पार्कों में, स्विमिंग पूल्स में जाने पर पाबंदी लगा दी गई और उसके बाद तालीम को लेकर भी प्रतिबंध लगाए गए। Afghanistan में तालीम के लिए तरसती लड़कियों के हालात पर देखिए बीबीसी संवाददाता योगिता लिमये की ये रिपोर्ट।
हिंसा और गिरफ्तारी की धमकियों के बावजूद ये रुक नहीं रही हैं। इन महिलाओं ने Afghanistan में लड़कियों की शिक्षा के हक के लिए प्रदर्शन किया। इस मार्च में इन्होंने जमकर नारेबाजी की। स्कूल जाने, दोस्तों से मिलने और तालीम के अधिकार के लिए।
من بدون تو نمیرم مکتب.
देखिए इस सब का इन पर क्या असर हो रहा है।
اما ما بازم قوی بودیم.
जब मैं अपने भाई को स्कूल जाते देखती हूँ तो मैं दुखी हो जाती हूँ, टूट जाती हूँ। वो पहले कहता था कि मैं तुम्हारे बिना स्कूल नहीं जाऊँगा, पर फिर मैं उसे गले लगाकर कहती हूँ कि मैं बाद में आती हूँ। मुझे उम्मीद थी कि शायद तालिबान अपना फैसला बदल ले।
اوقدر احمق نباشن اوقدر.
این شرایطم بازم تنها سر از من
हमने Afghanistan में जितनी भी लड़कियों से बात की, इस मुद्दे पर बात करते करते लगभग सभी भावुक हो गईं।
که روز مکتب هم باشه درس.
तालिबान कहता है कि ये प्रतिबंध अस्थायी है, पर हबीबा को उन पर भरोसा नहीं।
تنظیمات بود که
पुरानी सहेलियों से बात करते वक्त कई बार वो अपना दुख भूल जाती हैं, खासकर टीचर्स के साथ मजाक और ड्रामा क्लास में मजाक करने जैसे वाक्यों को याद करते वक्त।
من جوانم.
यहाँ पढ़ाई करना आसान नहीं रहा है। तालिबान के सत्ता में आने से पहले एक ब्लास्ट हुआ, जिसमें 80 से ज़्यादा लोग मारे गए। मेहताब भी उन हमलों में घायल हुई थीं, पर पढ़ाई की ललक नहीं छोड़ी।
پی سال میگردم. از هر طرف محدودیت
शिक्षा के बिना जीना बेमतलब है। शायद मौत इससे बेहतर होगी। अगर महिलाओं पर पाबंदियाँ और बढ़ती जाएँगी तो मुझे नहीं लगता कि जीने का कोई फ़ायदा है।
اگر زنده نباشیم هم شاید بهتر باشه.
पिछले कुछ महीनों से तालिबान की सरकार ने महिलाओं की आज़ादी पर कई तरह की पाबंदियाँ लगाई हैं। दिसंबर में जब तालिबान ने कहा कि लड़कियाँ यूनिवर्सिटीज़ नहीं जा सकती, तब काबुल की एक यूनिवर्सिटी का नज़ारा कुछ ऐसा था। इस फैसले के खिलाफ कई प्रांतों में प्रदर्शन हुए, जिसके बाद प्रदर्शनकारियों पर कार्रवाई हुई। ये हैरात है। महिलाओं को राहत एजेंसियों में काम करने से रोक दिया गया। उन्हें सिर्फ हेल्थ सेक्टर में काम करने की इजाज़त थी।
خیر ببینین از شما زیاد تشکر.
पाबंदियों से महिलाओं को काम मिलना मुश्किल हो गया है।
جامعه جهانی برسه.
पति की मौत के बाद परिवार के 10 सदस्यों की जिम्मेदारी इस महिला पर थी, जिसकी नौकरी चली गई। ये एक स्कूल में सफाई कर्मी थी। ये महिला अब भीख मांगती हैं। वो अपनी पहचान जाहिर नहीं करना चाहती।
تو فکر می‌کنیم که ما هیچ زنده نیستیم. دو سر اگه استاد میشه میره.
मुझे लगता है कि मैं जिंदा ही नहीं हूँ। लोग जानते हैं कि मेरे पास कुछ नहीं है तो वो मेरी मदद करते हैं। सम्मान के बिना जीने से अच्छा है कि मैं मर जाऊँ।
میا کونای مردم است بیادر.
अगर मेरी बेटियों को पढ़ने दिया जाता तो शायद उन्हें नौकरी मिल जाती। यहाँ हर घर में दुख दर्द के सिवा अब कुछ नहीं बचा है।
और बीबीसी ने इस मुद्दे पर Afghanistan में यूरोपियन यूनियन के विशेष दूत टॉमस निकलेसन से बात की।
I came back from Afghanistan.
मैं तीन हफ्ते पहले Afghanistan में काबुल और कंधार गया था। वहाँ मैंने युवाओं और सिविल सोसाइटी के लोगों से बात की। मैंने वहाँ तालिबान के मंत्रियों से भी बात की। वहाँ हर किसी ने यही कहा कि वो अपनी बहन बेटियों के लिए तालीम के रास्ते खोलना चाहते हैं। मैंने उनसे ये भी पूछा कि नवरोज के बाद क्या स्कूल खुल सकते हैं, जिस पर किसी ने कोई ठोस जवाब नहीं दिया। इसलिए निश्चित तौर पर स्थिति साफ नहीं है। लगभग 18 महीने हो गए हैं। देश के ज्यादातर हिस्सों में लड़कियों के लिए सेकेंडरी स्कूल बंद हैं और तो और दिसंबर में तालिबान ने लड़कियों के लिए यूनिवर्सिटी के रास्ते भी बंद कर दिए। हालाँकि मुझे लगता है कि वहाँ हमारी बाकी देशों के मुकाबले बेहतर जमीनी पकड़ है। वहाँ हमारी राजनयिक मौजूदगी भी है, इसीलिए मैं वहाँ आसानी से आ जा पाता हूँ और उनसे लगातार बात कर पाता हूँ। यूनिसेफ के ज़रिए हम मदद भी पहुँचा सकते हैं, पर पॉलिसी में किसी तरह के बदलाव तो स्थानीय लोग ही ला सकते हैं। हम मदद तो पहुँचा सकते हैं, पर इससे ज़्यादा कुछ करने की हालत में नहीं है।
और ब्रेक के बाद दिखाएँगे स्कॉटलैंड में हम्ज़ा यूसुफ ने कैसे रचा इतिहास। ये खबर एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूँ Vidit Mehra. हम्ज़ा यूसुफ स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर बनने वाले हैं। एक दिन पहले ही उन्हें सत्ताधारी स्कॉटिश नेशनल पार्टी का नया नेता चुना गया है। सैंतीस वर्षीय यूसुफ एसएनपी पार्टी के पहले मुस्लिम नेता हैं और ब्रिटेन की बड़ी राजनीतिक पार्टी का नेतृत्व करने वाले पहले मुस्लिम। देखिए बीबीसी संवाददाता लॉर्ना गॉर्डन की रिपोर्ट।
हम्ज़ा यूसुफ एसएनपी के लीडरशिप कैंपेन में अहम उम्मीदवार थे। उन्हें अपनी पार्टी के वरिष्ठ नेताओं का समर्थन हासिल था और उनकी जीत को हमेशा से तय माना जा रहा था।
मैं हमजा यूसुफ।
जब वो पहली बार जीते तब उन्होंने अंग्रेजी और उर्दू में शपथ ली थी। उन्होंने इतिहास रचा है। वो अपनी पार्टी के पहले मुस्लिम नेता बने और अब स्कॉटलैंड के फर्स्ट मिनिस्टर बन गए हैं। सैंतीस वर्षीय यूसुफ ग्लासगो में पले बढ़े। उन्होंने प्राइवेट स्कूल से पढ़ाई की। जवानी के दिनों में 9/11 के हमले और इराक युद्ध की घटनाओं ने उन पर गहरा असर डाला। उसी दौरान वो एसएनपी पार्टी में शामिल हो गए। वो चैरिटी का काम करने लगे। जो लोग उन्हें जानते हैं, उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वो नेता बनेंगे।
An 18-year-old Humza Yousaf.
हम्ज़ा यूसुफ ने दुकान में आकर कहा कि मैं भी चैरिटी के काम में हाथ बटाना चाहता हूँ। मैंने कहा, जाओ पोछा उठाओ और फर्श साफ करो, जाओ और टॉयलेट साफ करो। ये उसका टेस्ट था। वो एक खुश मिजाज इंसान है जो हँसी मजाक करता रहता है, अपने जैसे युवाओं के साथ घुलता मिलता रहता है। जो करता है मन लगाकर करता है, वो बहुत मेहनत करता है।
एसएनपी के सबसे युवा नेता ने सरकार में कई पदों पर काम किया है, जिसमें इंटरनेशनल डेवलपमेंट, ट्रांसपोर्ट और जस्टिस विभाग शामिल हैं और हाल में वो एनएचएस को देख रहे थे। उनके आलोचकों का कहना है कि किसी भी विभाग में उन्होंने अच्छा काम नहीं किया है। लीडरशिप कैंपेन के दौरान उनके मुख्य प्रतिद्वंदी ने सरकार में उनके काम पर सवाल उठाए।
जब आप ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर थे, ट्रेनें कभी वक्त पर नहीं आती थी। जब आप जस्टिस मिनिस्टर थे, पुलिस पर सवाल उठे। और अब जब आप स्वास्थ्य मंत्री हैं तो वेटिंग टाइम रिकॉर्ड हाई है।
सार्वजनिक सेवाओं में सुधार करना अब उनके सामने एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि उन्होंने एक विभाजनकारी अभियान के बाद बहुत कम मार्जिन से जीत हासिल की है।
He will have authority.
अपनी पार्टी के साथी सांसदों के बीच उनका कद बड़ा होगा, लेकिन कुछ ही वक्त बाद उनके साथी सांसद खुद से पूछने लगेंगे कि क्या वो मेरी सीट बचा पाएँगे, क्या वो स्कॉटिश इंडिपेंडेंस के लिए समर्थन बढ़ा पाएँगे। उन्हें बहुत कम मार्जिन से जीत मिली है। ऐसे में अगर एसएनपी को चुनाव में उनकी वजह से फायदा नहीं होता तो देर सवेर ऐसे सवाल उठेंगे ही।
तो हो सकता है कि उनका हनीमून पीरियड छोटा हो। हम्ज़ा यूसुफ को बहुत काम करना होगा और उनसे उम्मीदें भी बहुत होंगी। हालाँकि फ़िलहाल वो खुद को दुनिया का सबसे खुशकिस्मत इंसान बता रहे हैं।
अब खबर उत्तर कोरिया की, जिसने अपने सरकारी अखबार में कुछ तस्वीरें छापी हैं, जिनके बारे में उसका कहना है कि ये स्मॉल न्यूक्लियर वॉरहेड्स हैं, जिन्हें कम दूरी की मिसाइलों पर फिट किया जा सकता है। उत्तर कोरिया लंबे समय से यह दावा करता रहा है कि उसके पास इस तरह के परमाणु हथियार हैं, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है जब उसने इस बारे में सबूत भी दिए हैं। इस बारे में और जानकारी दे रही हैं सोल से बीबीसी संवाददाता जीन मैकिन्जी।
So the warheads that we know that North Korea has, the nuclear warheads up until now,
उत्तर कोरिया के पास कौन से वॉरहेड्स है, इस बारे में हमें ये पता था कि वो बड़े वॉरहेड्स है जिन्हें लंबी दूरी की मिसाइलों पर फिट किया जा सकता है, जो अमेरिका तक मार कर सकते हैं। लेकिन उत्तर कोरिया अब जिन टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉरहेड्स की बात कर रहा है, उन्हें उन मिसाइलों पर लगाया जा सकता है जो बहुत नज़दीकी ठिकानों को निशाना बना सकती है। उदाहरण के लिए यहाँ सोल से जापान को निशाना बनाया जा सकता है। प्रशांत महासागर में अमरीकी क्षेत्र गुआम को निशाना बनाया जा सकता है। उत्तर कोरिया काफ़ी लंबे समय से दावा कर रहा था कि उसके पास ऐसे हथियार हैं, लेकिन हमने इससे पहले कभी ऐसे प्रमाण नहीं देखे थे। ये तस्वीरें जिनमें किम जोंग उन इन दस छोटे वॉरहेड्स का जायजा ले रहे हैं, वो दरअसल इस बारे में पहला सबूत है। लेकिन फिर भी इन पर सवालिया निशान है, क्योंकि उत्तर कोरिया ने टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉरहेड्स का कभी टेस्ट नहीं किया है, लेकिन वो इन्हें बड़े पैमाने पर बना सकता है, जिससे खतरा और बढ़ जाता है। सबसे बड़ा डर इस बात का है कि उत्तर कोरिया अब इन्हें आजमा कर देखना चाहेगा।
to take out an airfield in South Korea than it would be to blow up a US city. So in theory, they
सोल से ये थी बीबीसी संवाददाता जीन मैकिन्जी। और बीबीसी दुनिया में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद ब्रिटेन में हड़ताल पर क्यों है पांच लाख सरकारी कर्मचारी? ये खबर एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Vidit Mehra. ब्रिटेन में बीते साल दिसंबर से ही लगभग पांच लाख कर्मचारी हड़ताल पर हैं। इनमें teachers, civil servant, junior doctors, nurse, train और ट्यूब के ड्राइवर, रेलवे और पोस्टल वर्कर्स शामिल हैं। ये लोग बेहतर वेतन और बेहतर माहौल की मांग कर रहे हैं। लेकिन इस तरह की हड़ताल से ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था और आम जनजीवन पर क्या असर पड़ता है, बीबीसी संवाददाता गगन सबरवाल ने यह समझने की कोशिश की।
कर्मचारी यूनियनों का कहना है कि बिजली, गैस और खाने की चीज़ों की बढ़ती कीमतों के हिसाब से कामगारों की तनख्वाहें भी बढ़नी चाहिए। कुछ सेक्टर्स में हड़ताल कारगर साबित भी हुई है और कर्मचारी वेतन बढ़वाने में कामयाब रहे हैं, लेकिन कई सरकारी क्षेत्रों के कर्मचारियों जैसे रेलवे, मेट्रो, जूनियर डॉक्टरों और टीचरों का समस्याओं का हाल अभी नहीं हुआ है।
लास्ट पे राइज हम लोगों को जो मिला था वो पाँच प्रतिशत मिला था। आज के ज़माने में 12.3 परसेंट इन्फ्लेशन रेट है। बहुत सारे टीचर्स हमारे पास आते हैं और कहते हैं कि उनको फ़ूड बैंक में जाके शॉप करना पड़ता है।
दूसरी ओर यूके सरकार का कहना है कि कर्मचारी जो वेतन वृद्धि चाह रहे हैं, उसका खर्च उठा पाना मुमकिन नहीं है। यूके सरकार की ओर से कोशिश हो रही है कि हड़तालों के कामकाज पर असर को कम करने वाले कानून को पास करवाया जाए। अगर कानून अमल में आता है तो कई क्षेत्रों के कर्मचारियों के लिए हड़ताल वाले दिनों में भी काम करना ज़रूरी होगा।
Since I became Prime Minister, I have been working for new tough laws to protect people from this disruption.
वहीं कर्मचारी यूनियनों ने नए बिल की आलोचना की है और इसे लोकतंत्र के खिलाफ करार दिया है। आए दिन होने वाले हड़तालों से आम ज़िंदगी भी अछूती नहीं बची है। इससे यूके की आर्थिक व्यवस्था को भी नुकसान पहुँच रहा है।
इन हड़तालों की वजह से जून 2022 के बाद से अब तक ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था को लगभग एक अरब 18 करोड़ पाउंड्स का सीधा नुकसान हो चुका है। अगर मार्च के अंत तक हड़तालों का सिलसिला नहीं रुका तो ये नुकसान बढ़कर एक अरब 30 करोड़ पाउंड्स तक पहुँच जाएगा।
इस बात को लेकर चिंताएँ बढ़ रही है कि अगर कर्मचारियों के बीच असंतोष का जल्द ही समाधान नहीं निकाला गया तो लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी पर भी असर बढ़ेगा। गगन सब्रवाल, बीबीसी न्यूज़।
और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बी बी सी विदित। आज के लिए बस इतना ही।